So hello everyone, welcome back to my YouTube channel. तो आज मैं आपको जो वैकेंसी का अपडेट बताने वाला हूँ, ये वैकेंसी के अपडेट देखने से पहले यार वीडियो को लाइक कर देना जरूर से, और अगर आपने वीडियो का कमेंट में आपने अपनी एजुकेशन क्वालिफिकेशन को नहीं डाला है तो कमेंट करके हमें बता देना कि आपकी क्या क्वालिफिकेशन है। आज मैं आपको जो अपडेट बताऊंगा यहाँ पे बहुत ही बढ़िया अपडेट है। यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि अगर आपने मान लीजिए ग्रेजुएशन कर रखा है सिंपली, जैसे कि आपने बीए कर रखा हो, ठीक है, या फिर आपने जो है बीकॉम कर रखा है, ठीक है, या फिर आपने बीएससी कर रखी है, ठीक है, तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। या फिर आपने टेंथ भी कर रखा है और ट्वेल्थ कर रखा है तो भी आप इसके लिए जो अप्लाई कर पाएंगे। अब इसके लिए जो क्वालिफिकेशन बताएंगे मैंने, ये कौन-कौन से पद के लिए क्वालिफिकेशन है, इसके लिए आपको सभी वीडियो को पूरा अंत तक देखना होगा। यहाँ पे अगर आप देखें तो यहाँ पे फ्रेशर कैंडिडेट भी यहाँ पे इसके लिए एलिजिबल हैं। जो भी कैंडिडेट फ्रेशर हैं, मतलब आपने क्वालिफिकेशन कर ली, चाहे वो आपने सिंपली ग्रेजुएशन कर रखा हो, B BTech graduation ITI कर रखा हो, ठीक है, तो आप इसके लिए जो है अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपने आपके पास कोई भी एक्सपीरियंस नहीं है ना, तो भी आप इसके लिए जो है अप्लाई यहाँ पे कर पाओगे। अगर आपने अभी तक हमारे टेलीग्राम को ज्वाइन नहीं किया तो टेलीग्राम को ज्वाइन जरूर से कर लेना, लिंक आपको वीडियो का डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। यहाँ पे मैं आपको बताने वाला हूँ कि यहाँ पे IndiGo Airlines की तरफ से एक ऐसी अपॉर्चुनिटी आई है जो कि आपको यहाँ पे फॉर्म भरना बहुत ज़रूरी है। अगर आपने यहाँ पे फॉर्म भर दिया तो भाई यहाँ पे गारंटी के साथ आपकी जॉब यहाँ पे लगने वाली है। यहाँ पे जो पद देखने को मिलेंगे आपको, यहाँ पे देख सकते हैं बारह सौ छप्पन यहाँ पे पद आपको देखने को मिलेंगे, जिसकी फॉर्म भरने की जो लास्ट डेट रखी गई है दस छः दो हज़ार चौबीस आपको देखने को मिल जाएगी। यहाँ पे कैसे आपको आवेदन करना है, इसका जो अप्लाई का प्रोसेस है कैसे होगा, ये सभी जानकारी मैं आपको इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूँ। तो वीडियो को स्टेप बाय स्टेप देखते रहना। यहाँ पे जो है डायरेक्टली आपका इंटरव्यू के बेस पे आपका सिलेक्शन जो है वो आपको देखने को मिलेगा। अब डायरेक्टली कैसे होगा इसके लिए मैं आपको यहाँ पे जानकारी भी बताऊंगा। और यहाँ पे लेटेस्ट नोटिफिकेशन निकला है, यहाँ पे काफ़ी सारे पद यहाँ पे आपको देखने को मिलेंगे। तो अगर आपने अभी तक यार वीडियो का कमेंट में आपने अपनी एजुकेशन क्वालिफिकेशन को नहीं डाला भाई, तो ज़रूर से कमेंट करके बता देना कि आपकी क्या क्वालिफिकेशन है। चलिए दोस्तों, मैं आपको यहाँ पे बताने वाला हूँ कि यहाँ पे जो आपको फॉर्म है वो कैसे आपको भरना होगा और कैसे आपको सबमिट करना होगा। जी हाँ गाइस, तो सबसे पहले तो मैं आपको जो है यहाँ पे इसकी जो बेसिक डिटेल्स है उसके बारे में मैं आपको बता देता हूँ कि भाई कैसे कैसे यहाँ पे आपको फॉर्म को भरना होगा और कैसे यहाँ पे अप्लाई करना होगा। ये सभी जानकारी आप जब आप जान लोगे तो आप अप्लाई करना भी जान पाओगे। जैसा कि आप यहाँ पे देख ही पा रहे होंगे, IndiGo Recruitment 2024 Apply Online, ठीक है। इसके लिए यहाँ पे पोस्ट क्या रहेंगी, सैलरी क्या मिलेगी, एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या होगा, ठीक है, सभी जानकारी मैं आपको यहाँ पे बताने वाला हूँ। तो जैसा कि आप देख ही पा रहे होंगे, IndiGo Airlines की तरफ से यहाँ पे लेटेस्ट वैकेंसी निकल कर आ चुकी है, जिसमें काफ़ी सारे पद यहाँ पे आपको देखने को मिलेंगे, चाहे वो फ्रेशर कैंडिडेट हो या फिर वो एक्सपीरियंसेस कैंडिडेट हो। जिसकी फॉर्म भरने की लास्ट डेट आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको दस छः दो हज़ार चौबीस आपको देखने को मिल जाएगी। एंड यहाँ पे आप थोड़ा नीचे स्क्रॉल करोगे तो आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा शॉर्ट इन्फॉर्मेशन के माध्यम से एक जानकारी बताई गई है आपको यहाँ पे कि आपको कैसे अप्लाई करना होगा, इसमें आवेदन आप कैसे कर सकते हैं, आवेदन का प्रोसेस क्या होगा, तो ये सभी जानकारी आपको यहाँ पे बताए बताई गई है, ठीक है। यहाँ पे एज लिमिट क्या रहेगी, सिलेक्शन प्रोसेस क्या होगा, ठीक है, एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या होगी, ये सभी जानकारी आपको बेसिकली जो बेसिक डिटेल्स है उसके माध्यम से आपको बताया गया है। एंड यहाँ पे आपको बताया गया है कि यहाँ पे इसका जो name of organisation company name है वो क्या होगा, अप्लाई मोड कैसे होगा, एज लिमिट क्या है, सिलेक्शन प्रोसेस क्या है, तो ये सभी जानकारी आप यहाँ पे भी पढ़ सकते हैं। बात करें इसमें पोस्ट नेम के बारे में, तो यहाँ पे जो पोस्ट निकल कर आ रही हैं आप यहाँ पे देख ही पा रहे होंगे, ग्राउंड स्टाफ की पोस्ट है रैंप एंड सिक्योरिटी डिपार्टमेंट के अंदर। इसमें देखेंगे तो यहाँ पे सीनियर एग्जीक्यूटिव की पद है, यहाँ पे ट्रेनिंग की पद है, यहाँ पे ऑफिसर की पद है, यहाँ पे और भी कई सारे पद यहाँ पे आपको देखने को मिलेंगे, जो कि अलग-अलग लोकेशन पर आपको यहाँ पे आधारित है, अलग-अलग लोकेशन आपको देखने को यहाँ पे मिल जाती हैं। तो जो भी कैंडिडेट यहाँ पे इंटरेस्टेड है वो आप वैकेंसी को क्लिक करके, यानी कि वैकेंसी को देख के उसमें अपनी क्वालिफिकेशन को देखने के बाद तभी जो आपको आवेदन करना होगा। बात कर लेते हैं यहाँ पे अप्लाई मोड की। तो यहाँ पे जो आपका अप्लाई मोड होगा वो कैसे होगा, यहाँ पे आपको बताया गया है कि इंडिगो एयरलाइंस कंपनी की तरफ से जो भी कैंडिडेट हैं वो यहाँ पे ऑनलाइन के माध्यम से फॉर्म भरेंगे। इसका लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डायरेक्टली नीचे मिल जाएगा। तो यहाँ पे जो अप्लाई मोड रहेगा ना भाई, यहाँ पे ऑनलाइन के ही माध्यम से रहेगा, चाहे वो मेल कैंडिडेट हो या फिर वो फीमेल कैंडिडेट हो, ठीक है। इसमें यहाँ पे हम बात करेंगे इंपॉर्टेंट डेट्स की। तो आप देख सकते हैं जो एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट हुए थे वहाँ पे 15/5/2024 से स्टार्ट हुए हैं, जिसकी फॉर्म भरने की लास्ट डेट आपको यहाँ पे 10/6/2024 आपको देखने को मिलेगी। बात करते हैं इसमें एजुकेशन क्वालिफिकेशन के बारे में। तो जो आपके क्वालिफिकेशन है वो आपकी क्वालिफिकेशन क्या रहेगी, यहाँ पे आपको बताया गया है कि अगर आपने टेंथ कर रखा है, ITI, diploma, BCom, BE, BTech वगैरह भी कर रखा है तो भी आप इसके लिए जो अप्लाई यहाँ पे कर पाएंगे। यहाँ पे लेटेस्ट नोटिफिकेशन निकला है, यहाँ पे देख सकते हैं हीरो मोटर्स की तरफ से। तो जो भी कैंडिडेट आईटीआई कर रखे हैं वो आप जरूर से इस वैकेंसी को चेकआउट करके देख लीजिएगा, बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी है आप लोगों के लिए। एंड यहाँ पे देखिए एज लिमिट की अगर हम बात करें तो यहाँ पे एज लिमिट भी आपको देखने को मिलेगी, जो कि आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे। मिनिमम जो एज रही रखी गई है वो आपको यहाँ पे 18 वर्ष देखने को मिलेगी और जो मैक्सिमम एज रखी गई है वो आपको यहाँ पे 28 वर्ष यहाँ पे देखने को मिलेगी। यहाँ पे हम बात कर लेते हैं एप्लीकेशन फ़ीस के प्रोसेस के बारे में। तो जो भी कैंडिडेट जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट हैं, कोई चार्ज नहीं है उनके लिए। जैसे कि आप देख सकते हैं नील चार्ज है। एससी, एसटी, फीमेल कैंडिडेट के लिए भी नील चार्ज रखा गया है, कोई चार्ज आपको नहीं पे करना होगा। बात करेंगे इसमें सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में। तो सिलेक्शन प्रोसेस आपका कैसे होगा यहाँ पे आपको बताया गया है। यहाँ पे आप देख सकते हैं पर्सनल इंटरव्यू के आधार पे, डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के आधार पे और मेडिकल टेस्ट के आधार पे यहाँ पे जो सिलेक्शन प्रोसेस है वो आपको देखने को यहाँ पे मिल जाएगा। इसमें डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड की बात करें तो जब फॉर्म भरेंगे तो कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स आपको अपलोड करने होंगे, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे यहाँ पे मार्कशीट, सर्टिफिकेट हो गया, आधार कार्ड हो गया यहाँ पे, ठीक है। और यहाँ पे जो आपका वर्क एक्सपीरियंस है तो उसका सर्टिफिकेट हो गया, पासपोर्ट साइज फोटो, रिज्यूम वगैरह, Cover Letter वगैरह, ये सभी डिटेल्स को आपको भरना होगा और ईमेल आईडी, मोबाइल नंबर वगैरह। तो ये आपकी डॉक्यूमेंट्स जो है इंपॉर्टेंट हैं वो आपको लगने लगाने हैं, जरूर से आपको फॉर्म भरेंगे तो आपको जरूर वहाँ पे अपलोड करने होंगे। अब बात कर लेते हैं यहाँ पे how to apply की, तो कैसे आपको अप्लाई करना है। चलिए मैं आपको इसका जो अप्लाई का प्रोसेस है वो मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बहुत ही ईजी तरीका से बता देता हूँ कैसे आपको फॉर्म को अप्लाई करना होगा। तो गाइस देखो, वीडियो को ध्यानपूर्वक देखना और जो मैं आपको प्रोसेस बता रहा हूँ अप्लाई का उसी हिसाब से भरना। फिर आप कमेंट करते हो कि भाई आपने प्रोसेस ही नहीं बताया अप्लाई करने का, इसलिए मैं आपको ए टू जेड प्रोसेस बताता हूँ। बाई चांस अगर लिंक काम नहीं करता है तो आप कैसे फॉर्म को भर सकते हैं। तो सबसे पहले तो दोस्तों आपको जो है गूगल पर आना है और यहाँ पे आपको टाइप करना होगा ऑनलाइन जॉब तक। जैसे कि आप देख पा रहे होंगे मैं यहाँ पे टाइप कर देता हूँ ऑनलाइन जॉब तक। एंड जैसे ही मैंने यहाँ पे टाइप किया उसके बाद मैंने सर्च किया, आप देख सकते हैं कि आपको सबसे पहली वाली जो टैब देखने को मिल रही है ना यहाँ पे W W W dot online job Tak dot online, आपको सिंपल यहाँ पे क्लिक कर देना है। अब जैसे यहाँ पे क्लिक करोगे, क्लिक करने के बाद आपके सामने एक ऐसी विंडो खुल के यहाँ पे ओपन होगी। तो आपको सबसे पहले यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा IndiGo Recruitment 2024 Apply Online, ठीक है। यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है। आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है, ठीक है। अब जैसे यहाँ पे क्लिक करोगे तो मैंने आपको जो बताई थी आपको बेसिक डिटेल्स वो आपको देखने को यहाँ पे मिल जाएंगी और उसके बाद यहाँ पे आप आवेदन भी कर पाएंगे। आवेदन करने का प्रोसेस मैंने आपको बताया कैसे करना है, उसके बारे में मैं आपको डिटेल्स जो है वो बताने वाला हूँ। तो वीडियो को ध्यानपूर्वक देखते रहना, कोई भी स्टेप को मिस मत करना। नीचे आप जब थोड़ा स्क्रॉल करोगे तो आपको यहाँ पे दिखेगा अप्लाई लिंक, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हैं रजिस्ट्रेशन का एक ऑप्शन दिख रहा है। आपको क्या करना है, रजिस्ट्रेशन का जो बटन देखने को मिल रहा है ना, इस पर आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है और नोटिफिकेशन देखना चाहते हो तो नोटिफिकेशन पर भी क्लिक यहाँ पे कर सकते हो। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया भाई, चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लेना और टेलीग्राम को भी ज्वाइन कर लेना। चलिए बात करते हैं यहाँ पे जो आप जैसे यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस तरह का जो वैकेंसी है वो खुल के यहाँ पे ओपन हो जाएंगी। जैसे कि आप देख पा रहे होंगे यहाँ पे देख सकते हैं ऑफिसर की है, सिक्योरिटी की, ठीक है, सिक्योरिटी डिपार्टमेंट में। और यहाँ पे देखेंगे एग्जीक्यूटिव कस्टमर है, ठीक है, ऑफिसर है, ऑफिसर कार्गो ऑपरेशंस की पोस्ट है। यहाँ पे आपको बहुत सारी पोस्ट देखने को मिल जाएंगी। तो इसके लिए क्या करना है आपको, मान लीजिए कोई भी वैकेंसी के लिए आवेदन करने से पहले आपको ये देखना है कि उसमें क्या क्वालिफिकेशन मांगी गई है। चलिए मैं आपको बता देता हूँ कि जैस-, जैसे कि आप यहाँ पे देखिए, ये आपको जो पोस्ट देखने को मिल रही है यहाँ पे एग्जीक्यूटिव की, ठीक है, कार्गो ऑपरेशंस डिपार्टमेंट के अंदर आपको इस पर क्लिक करना है। Then जैसे यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं कि आपको यहाँ पे job position, location, company name, ठीक है, जॉब डिस्क्रिप्शन, ये सभी डिटेल्स आपको देखने को यहाँ पे मिल जाएगी। अब यहाँ पे जो है आपको अपनी क्वालिफिकेशन को भी देख लेना है कि इसमें क्या क्वालिफिकेशन मांगी गई है। यहाँ पे आपको क्वालिफिकेशन जो है वो आपको देखने को यहाँ पे मिल जाएगी। तो मान लीजिए आपने सिंपली यहाँ पे ग्रेजुएशन कर रखा है, ठीक है, तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। आपके पास कंप्यूटर का नॉलेज यहाँ पे थोड़ा बहुत यहाँ पे होना चाहिए, आपके पास तो आप इसके लिए जो है अप्लाई यहाँ पे कर पाएंगे। चलिए और भी वैकेंसी यहाँ पे काफ़ी सारी दे रखी हैं, जैसे कि आप यहाँ पे देख ही पा रहे होंगे, यहाँ पे ऑफिसर सिक्योरिटी की है, ठीक है। तो अगर आप इसके लिए इंटरेस्टेड हैं तो इस पर क्लिक करके आप अपनी वैकेंसी को यहाँ पे देख सकते हैं, जिसमें लोकेशन आप देख सकते हैं, ठीक है, और यहाँ पे पोस्ट देख सकते हैं, मिशन क्या रखा गया है यहाँ पे भी आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। और यहाँ पे आपकी क्या क्वालिफिकेशन है वो भी आपको यहाँ पे बताया गया है। तो यहाँ पे आप क्वालिफिकेशन के अकॉर्डिंग आप अपनी पढ़ पाएंगे और यहाँ पे उसके बाद में यहाँ पे आवेदन आप कर पाएंगे, ठीक है। तो ऐसे ही यहाँ पे काफ़ी सारी पोस्ट यहाँ पे देखने को मिलेंगे। यहाँ पे आपको बहुत सारे पेज देखने को मिलेंगे। पेज पर क्लिक करके भी आप यहाँ पे और भी पोस्ट जो देख सकते हैं। यहाँ पे 19 मई के लिए अपडेट करी गई है, बहुत सारी पोस्ट 18 मई के लिए करी गई हैं। तो अगर मान लीजिए आप कोई भी वैकेंसी के लिए अप्लाई करते हैं तो सबसे पहले आप पहले देख लीजिएगा कि उसमें क्या क्वालिफिकेशन मांगी गई है, उसके बाद ही आवेदन करिएगा। अब जैसा कि आप देख सकते हैं ग्राउंड स्टाफ की जो पोस्ट दे रखी है, इसमें आप देख सकते हैं लोकेशन दिल्ली के अंदर देखने को आपको मिलेगी और इसमें आप डायरेक्टली जो है अब वो ग्रेजुएशन मांगा गया है, ठीक है। डायरेक्टली आप इंटरव्यू के लिए जा सकते हैं, जो कि 22 मई से लेकर के 24 मई तक यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। इंटरव्यू का जो वेन्यू रखा गया है वो वेन्यू आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा, जैसा कि आप देख ही पा रहे होंगे। और रजिस्ट्रेशन का जो टाइमिंग है वो 10 बजे से शुरू हो जाएगा, जिसकी इंटरव्यू की टाइमिंग वो भी 10 बजे से यहाँ पे 6 बजे तक चलने वाले हैं आपके इंटरव्यू। अब यहाँ पे जो आपके मैंडेटरी डॉक्यूमेंट्स हैं वो कौन-कौन से होने चाहिए जब आप इंटरव्यू के लिए जाओगे, तो मैंने आपको शुरुआती में ही बता दिया था कि यहाँ पे आपको एक रिज्यूम लेकर के जाना है, जो आपका रिसेंटली फोटो हो, गवर्नमेंट आईडी प्रूफ जैसे कि आधार कार्ड हो गया, पैन कार्ड हो गया, educational certificate like 10th 12th graduation marksheet certificate, और अगर आपके पास एक्सपीरियंस है तो उसका भाई सैलरी स्लिप हो, सैलरी स्लिप हो तो सैलरी स्लिप, या फिर आपके पास एक्सपीरियंस है तो उसका सर्टिफिकेट, ठीक है। ये आपके पास यहाँ पे होना चाहिए डिटेल्स जो कि मैंने आपको बता रखी है। अब मान लीजिए अगर आप इसके लिए इंटरेस्टेड हैं तो सबसे पहले तो आपको रजिस्ट्रेशन करना होगा। रजिस्ट्रेशन करने के लिए आपको अप्लाई का बटन दे रखा है, इस पर आप क्लिक करिएगा। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको क्या करना है, एक क्रिएट अकाउंट पे क्लिक करना है, या फिर आप अपने मेल आईडी के थ्रू यहाँ पे साइन इन हो सकते हैं, ठीक है। जो भी आपकी मेल आईडी खुली हुई है उससे यहाँ पे लॉगिन हो सकते हैं। उसके बाद भी आप तब भी आप फॉर्म यहाँ पे भर सकते हैं। फॉर्म को कैसे भरना है तो देखिए मैंने आपको बताया कि यहाँ पे आपको सबसे पहले तो अपना ईमेल आईडी नेम, ठीक है, ईमेल आईडी यहाँ पे भरेंगे। उसके बाद आपको अपना यहाँ पे जो अपना पासवर्ड है वो पासवर्ड को यहाँ पर सेट करेंगे। एक पासवर्ड को आप यहाँ पे डालेंगे, दोबारा वो ऊपर डाला पासवर्ड वही सेम यहाँ सेम यहाँ पे डाल देंगे। और उसके बाद यहाँ पे फर्स्ट नेम, लास्ट नेम, आपका कंट्री नेम, ठीक है, फ़ोन नंबर, और इसके बाद में यहाँ पे आप सेकंड ऑप्शन पे क्लिक करके और यहाँ पे अगर नोटिफिकेशन पाना चाहते हो तो इस पर क्लिक करके क्रिएट अकाउंट पे आप क्लिक कर दीजिएगा, ठीक है। तो आपके पास जो फॉर्म है ना, वो जो आपके पास फॉर्म है वो फॉर्म आप जो निकले फॉर्म, उस फॉर्म को आप अपने पास रख लीजिएगा, क्योंकि वो इंटरव्यू के दौरान आपके वहाँ पे पूछा जाएगा।
और कैसे कैसे फॉर्म को भरना होगा वहाँ पे आपको सारी डिटेल्स भी पूछी जाएगी। अगर आप मेल आईडी के थ्रू यहाँ पे लॉगिन होना चाहते हैं तो मेल आईडी के थ्रू भी यहाँ पे लॉगिन हो सकते हैं, ठीक है। अगर आपने ऑलरेडी अकाउंट पहले से बना रखा है तो आप यहाँ पे जो है लॉगिन भी हो पाएंगे, ठीक है। अगर आपने नहीं बना रखा है तो आप नहीं लॉगिन हो सकते हैं, और अगर आपने अकाउंट बना रखा है तो आप यहाँ से लॉगिन हो सकते हैं। जैसे कि आप देख पा रहे होंगे यहाँ पे अपनी व्यू प्रोफाइल पे क्लिक करके आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे हमने ऑलरेडी अकाउंट बना रखा था इसलिए हमारे यहाँ पे शो पेज हो रहा है। तो इस तरह से आप अपने फॉर्म को यहाँ पे देख पाएंगे, जो कि आप देख सकते हैं अपने फॉर्म को भी भर सकते हैं, जैसे कि रिज्यूम हो गया, Cover Letter हो गया, एडिशनल डॉक्यूमेंट्स हो गया, ठीक है। यहाँ पे आप जॉब किस जॉब के लिए अप्लाई कर रहे हैं, ये सभी डिटेल्स को आपको यहाँ पे फिलअप कर देना है। ये कॉलम्स जो आपको दिए गए हैं। इसके बाद सेव बटन पर क्लिक करके अपने फॉर्म को यहाँ पे प्रिंट यहाँ भी कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे अपना साइन, साइन आउट का बटन दे रखा है, फॉर्म को अपने साइन आउट भी यहाँ से कर सकते हैं और प्रिंट आउट भी निकलवा सकते हैं यहाँ से ही। तो कोई डाउट हो, कोई क्वेरी हो तो कमेंट करके पूछ लीजिएगा, कमेंट में आपको रिप्लाई दे दूंगा। वरना जल्दी मिलेंगे नई वीडियो में नई वैकेंसी के साथ।